नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 21, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है BA 2nd Semester वालों के लिए, हिस्ट्री के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड क्वेश्चन को बहुत ही इस प्रकार से देखेंगे और क्वेश्चन का जो आ, पढ़ने का तरीका होगा वो भी बहुत ही अच्छा रहेगा, ठीक है। जिस किसी को नोट्स चाहिए वो बिल्कुल डाउनलोड कर सकता है हमारे W W W paper hacker dot in पर, ठीक है। आपको नीचे सब कुछ चल रहा है, जो भी कुछ आपको डाउनलोड करना है सब कुछ दे रखा है इस पट्टी में आपको नीचे चलते हुए, ठीक है। अगर आपको जो भी कुछ चाहिए मटेरियल यहाँ से चाहिए, ठीक है, चाहे कंप्लीट हो चाहे कोई भी एग्जाम हो आपका, बिल्कुल आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो बात करते हैं क्वेश्चन की ओर, फटाफट टाइम ना गवाते हुए क्वेश्चन को देखेंगे। आज का जो क्वेश्चन रहने वाला इक्कीसवां, अकबर की धार्मिक नीति का वर्णन कीजिए, या फिर इस प्रकार से भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, अकबर दीन ए इलाही का संस्थापक था, स्पष्ट कीजिए। यहां पर क्या बनेगा, दीन ए इलाही MCQ क्वेश्चन बन जाएगा। MCQ क्वेश्चन कि दीन ए इलाही धर्म किसने चलाया था, तो अकबर ने चलाया था। दीन ए इलाही धर्म किसने अपनाया था सबसे पहले, तो वह अपनाया था बीरबल ने। किसने? बीरबल ने। ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब बढ़ते हैं इसके उत्तर की ओर। तो उत्तर आपको डालना है, तो मैंने आपको बता रखा है कि सबसे पहले क्या डालेंगे, उत्तर। उत्तर के बाद क्या बनाएंगे, एक बॉक्स। जितना भी आपको पता है अकबर के बारे में सब कुछ यहां पर लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद मुगल साम्राज्य में कौन-कौन शासक रहे हैं फर्स्ट से लेकर लास्ट तक यहां पर लिख देंगे, ठीक है, जो कि एग्जामिनर को पता चल जाए कि हाँ इन्होंने कुछ पढ़ रखा है, जो कि आपको नंबर क्या मिले, अच्छे मिल जाए, ठीक है। बिना थ्योरी देखे भी आपको नंबर वह अच्छे दे देगा। तो बढ़ते हैं, क्योंकि हेडिंग पर कुछ ज्यादा फोकस करता है, कोई भी हो चाहे, थ्योरी कोई नहीं पढ़ता है, ओनली हेडिंग पढ़ता है, ठीक है। थ्योरी कुछ पढ़ते हैं, ऐसी बात नहीं नहीं पढ़ते हैं, मगर थ्योरी भी आपको लिखना है, ठीक है। हेडिंग पर ज्यादा फोकस करना है। बढ़ते हैं फटाफट। तो आज का जो क्वेश्चन है, ठीक है, कोई बात नहीं, रुकिएगा, किधर गया भाई, ठीक, ये बात है, है बिल्कुल ठीक है ना। स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन की बात करते हैं कि 21, ठीक है। तो उत्तर देखेंगे, बॉक्स में हमने डाल दिया सब कुछ, ठीक है, बॉक्स में हमने लिख दिया। अब हम देखा देखेंगे क्वेश्चन को देखेंगे। तो बात करते हैं भारत के सभी मुस्लिम शासकों में अकबर सबसे अधिक उदार शासक था, ठीक है। सबसे अधिक उदार शासक कौन था? अकबर था, ठीक है। इस प्रकार से देख सकते हैं। बात करते हैं उसने संकीर्ण एवं कट्टर नीति का परित्याग किया था। आपको पता है बाबर है, हुमायूं है, ठीक है, और बहुत सारे शासक हो जाते हैं, मोहम्मद बिन तुगलक था, ठीक है। ये सारे के सारे कौन थे? कट्टरपंथी थे। कैसे थे? कट्टरपंथी थे, अपने आप को जिहाद के खिलाफ लड़ने वाले मानते थे। मगर इनका सबका परित्याग कर कर अकबर ने क्या किया, एक बिल्कुल उदारता शासक, कैसा उदारता शासक का परिचय यहां पर देखने को मिलता है। सभी धर्म के लोगों को सम्राट ने धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की थी, जिसमें सुलहकुल की नीति अपनाकर मुस्लिम और हिंदू समाज की खाई को बहुत कम कर दिया था, है ना। उसकी जो खाई हो जाती है उसे बहुत ही कम कर दिया था।
अकबर की धार्मिक नीति उसके धार्मिक विचारों में परिवर्तन के साथ परिवर्तित हुई, जिसके आगे लिखित परिणाम देखने को मिलते हैं या कारण देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं, पहला जो कारण हो जाता है वह इस प्रकार से हो जाता है कि तैमूर वंश का प्रभाव, किसका? तैमूर वंश का प्रभाव देखने को मिलता है कि अकबर को तैमूर वंश का उदार विचार विरासत में मिला था। जो तैमूर वंश हो जाता है उसका जो उदार विचार होता है, मतलब उदारता है ना, कह सकते हैं उदार विचार कैसे मिला था, विरासत में मिला था। विजयी होने के बावजूद तैमूर और उसके वंशज कला और विधा के प्रेमी थे। देखो यहाँ पर देखा है विजयी तो हो गए थे तैमूर लंग में, फिर भी वह क्या रहे थे, वंशज कला और विद्या के प्रेमी हो गए थे। प्रेमी देखा है सूफी मत से इन लोगों का संपर्क रहा था। इसमें बुजुर्ग बाबर, हुमायूं धर्मांधहीन थे, ये धर्म को नहीं मानते थे, जिनमें अब्दुल जो लतीफ हो जाता है वो सर्वोपरि था। जो धर्माहीन है उसमें अब्दुल लतीफ तो था वो सब सर्वोपरि था, वो धर्म को नहीं मानता था। अकबर का संरक्षक जो हो जाता है बहराम खां, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, बार बार एमसीक्यू में बनता है कि अकबर का संरक्षक कौन था, तो कौन था? बहराम खां, ठीक है। बात करते हैं सिया, ये कौन सी जात का था, तो सिया था, ठीक है। मतावलंबी था, उसने सुन्नियों सुन्नियों की सी कट्टरता नहीं थी, क्योंकि वह भी क्या था, उदारवादी था। जैसे उसका बादशाह हुआ करता था अकबर, वह भी उदारवादी था, उसी प्रकार से कह सकते हैं उसका जो संरक्षक था, ठीक है, बैरम खां, बहरम बैरम खां भी कहीं पढ़ सकते हो आप, ठीक है, पढ़ते हो ना बैरम खां, उसका पूरा नाम होता है बहराम खां, ठीक है, क्या, बहराम खां, ध्यान रखना। बात करते हैं दूसरा जो कारण हो जाता है वो हो जाता है भक्ति आंदोलन का प्रभाव। क्या उस पर जो अकबर था उस पर भक्ति आंदोलन का भी प्रभाव पड़ा था। जैसे कि अकबर के विचार और धार्मिक दृष्टिकोण पर तात्कालीन भक्ति आंदोलन तथा सूफी विचारधारा का प्रभाव पड़ा था। हिंदू संत और सूफी फकीर धार्मिक संकीर्णता के विरोध कर रहे थे। सूफी मत के शेख मुबारक और उसके फैजी और अब्दुल फजल का पूर्ण प्रभाव भी अकबर पर पड़ा था। तो ध्यान रखना अकबर के समकालीन कौन कौन थे, यहां पर दे रखा है क्वेश्चन बनेगा एमसीक्यू कि अकबर के समकालीन कौन थे, शेख मुबारक। कौन? शेख मुबारक और फैजी, है ना, फैजी भी किसका समकालीन था? अकबर का। और अब्दुल फजल, जो अब्दुल फजल, अबुल फजल है, है ना, आईने अकबरी वगैरह लिखी है इन्होंने, जो अबुल फजल आते हैं वो भी किसके समकालीन थे? अकबर के ही समकालीन रहे थे। इनका पूर्ण प्रभाव अकबर पर पड़ा था। बात करते हैं तो थर्ड कारण हो जाता है, वो हो जाता है राजपूती स्त्रियों का प्रभाव, ठीक है, राजपूती स्त्रियों का प्रभाव अकबर की रानी, अकबर की राजपुत्र स्त्रियों ने, ठीक है, अकबर की राजपूत स्त्रियों ने भी अकबर को अत्यधिक प्रभावित किया। उसने अपनी हिंदू रानियों को अपने धार्मिक संस्कार सम्मान करने की अनुमति प्रदान की थी, ठीक है। जो धार्मिक सांस्कृतिक वगैरह होते हैं, ठीक है, उनमें अपनी रानियों को जाने की अनुमति प्रदान की थी। तो एक तो यह हो जाता है कारण। अपनी धार्मिक नीति के अंतर्गत उसने निम्नलिखित कार्य किए। कौन कौन से धार्मिक कार्य किए थे इसको देख लेते हैं। पहला कार्य जो हो जाता है पंद्रह ईस्वी में अकबर ने हिंदुओं पर जो तीर्थ कर लगा हुआ था उसको कब हटाया था? पंद्रह में, ठीक है, पंद्रह में। और बात करते हैं पंद्रह में, कितने? पंद्रह में उसने हिंदुओं पर से जजिया कर हटा दिया था। और औरंगजेब ये फिर लगाएगा बाद में जाके, ध्यान रखना, औरंगजेब फिर लगाएगा। अभी कौन हटा रहा है? अभी हटा रहा है अकबर। कौन? जजिया कर को हटा रहा है हिंदुओं पर से। कब? पंद्रह कभी कभी आपको पंद्रह भी देखने को मिलेगा ये, ठीक है, कभी कभी पंद्रह भी देखने को मिलता है किसी किसी बुक में। यहां पर रखा है पैंसठ, तो आप पैंसठ याद रखिएगा। बात करते हैं आगे। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में उसने फतेहपुर सीकरी के एक इबादत खाने का निर्माण करवाया था, जिसमें हिंदू मुस्लिम सब, सॉरी, इबादत खाने में ओनली मुसलमान ही जाते थे, मगर बाद में क्या कर दिया, इबादत खाने में हिंदू मुस्लिम दोनों को अनुमति दे दी कि यहां पर सभी लोग आ सकते हैं, ठीक है। तो कह सकते हैं पंद्रह ईस्वी में उसने फतेहपुर सीकरी जो था, ठीक है, वहां पर इबादत खाने का निर्माण करवाया था। इस इबादत खाने में आरंभ में केवल मुसलमान विद्वान ही बुलाए जाते थे, लेकिन अठारह पंद्रह सौ अठहत्तर जो था इसमें अकबर ने अन्य धर्मों के विद्वानों को भी बुलाना आरंभ कर दिया। इस बात का मुस्लिम धर्म, मुस्लिम धर्मावलंबियों ने विरोध भी किया। तो आप समझ सकते हो, पहले जो चलाया था इबादत खाना बनवाया था फतेहपुर सीकरी में, इसमें सिर्फ मुसलमानों को ही अनुमति थी, बाद में सभी धर्मों को अनुमति दे दी गई अकबर के द्वारा। बात करते हैं आगे, थर्ड थर्ड जो पॉइंट आता है वो है 16 जून पंद्रह सौ उनहत्तर। कब? 16 जून पंद्रह सौ उनासी, सॉरी उनासी, 16 जून पंद्रह सौ उनासी को फतेहपुर सीकरी की जामा मस्जिद, ध्यान रखना, फतेहपुर सीकरी में जो जामा मस्जिद है वो किसने बनवाई थी? अकबर ने बनवाई थी, ठीक है। के धर्म धर्मासन धर्मासन को अकबर ने स्वयं खुलवाया था। जो जामा मस्जिद के धर्मासन है उनको क्या खुलवाया था? स्वयं ने खुलवाया था। इसने पंद्रह सौ उनासी में ही इनाम आदिल, देखो इनाम आदिल की उपाधि ग्रहण की थी। तो एमसी के क्वेश्चन यहां से भी बन सकता है, एमसी के क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि इनाम आदिल की उपाधि किसने ग्रहण की थी, तो वह हो जाता है अकबर। कौन? अकबर। अब दी, आ, दीन ए इलाही धर्म जो था, यहां से क्वेश्चन देखने को मिलेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन बन जाता है कि दीन ए इलाही धर्म सबसे पहले मतलब किसने चलाया था, पहले क्या इसने चलाया था, दीन ए इलाही धर्म किसने चलाया था, तो ये चलाया था अकबर ने। किसने?
अकबर ने चलाया था। और सबसे पहले इसे अपनाने वाला कौन था? सबसे पहले इसे अपनाने वाला कौन था? तो वह हो जाता है बीरबल। कौन था? बीरबल ने सबसे पहले इसे अपनाया था। तो बात करते हैं फरवरी पंद्रह ईस्वी में अकबर ने इस धर्म के, इस धर्मों में कुछ अच्छे अच्छे सिद्धांतों को इकट्ठा करके एक नए धर्म की स्थापना की, जो दीन ए इलाही के नाम से प्रसिद्ध है। कुछ इतिहासकारों का कहना है कि दीन ए इलाही को धर्म का नाम देना ठीक नहीं होगा, है ना। धर्म का जो नाम और नाम देना है इसे ठीक नहीं है, क्योंकि धर्म की तीन अवस्था आवश्यक जो धर्म होते हैं उनकी तीन आवश्यक बातें होती हैं। कौन सी तीन आवश्यक बातें होती हैं? एक तो उसका पैगंबर होना चाहिए, है ना। क्या होना चाहिए धर्म का? पैगंबर होना चाहिए, और कोई ना कोई उस पर लिखा हुआ कोई धार्मिक ग्रंथ होना चाहिए, उस पर लिखा हुआ क्या होना चाहिए? धार्मिक ग्रंथ होना चाहिए, और उसमें कठोर धार्मिक रीतियां होनी चाहिए, ठीक है, कठोर धार्मिक रीतियां होनी चाहिए। तो इस प्रकार से तीन बातें होती हैं किसकी? धर्म की, धर्म को आवश्यक मानने की, है ना। धर्म को मानने की तीन बातें होती हैं। एक पैगंबर होना चाहिए किसी धर्म का, और धार्मिक ग्रंथ भी उसका होना चाहिए, और क्या होना चाहिए? कठोर धार्मिक नीतियां उसकी होनी चाहिए, जो कि दीन ए इलाही धर्म में मौजूद नहीं थी। इसीलिए कुछ विद्वानों ने इसे क्या चीज, दीन ए इलाही को धर्म के अनुसार नहीं माना है, ठीक है। तो रीतियां इसमें नहीं पाई जाती, ठीक है। इस इन लेखकों के कथानुसार दीन ए इलाही को एक सामाजिक संघ भ्रांतत्व कहना ज्यादा उचित होगा। इस संघ को स्थापित करने में मुगल सम्राट को उद्देश्य, मुगल सम्राट का उद्देश्य उसके अपने शब्दों में यह था, ऐसा करने से ईश्वर का सत्कार होगा और लोगों को शांति तथा साम्राज्य की सुरक्षा प्राप्त होगी। मतलब जो सम्राट अकबर था उसका बस एक ही उद्देश्य था कि ऐसा करने से ईश्वर का सत्कार होगा और लोगों को शांति और साम्राज्य की सुरक्षा प्राप्त होगी। अब बात करते हैं दीन ए इलाही, दीन ए इलाही के मुख्य सिद्धांत। दीन ए इलाही धर्म क्यों चलाया था, इसके मुख्य सिद्धांत हो जाते हैं। यहां पर आपकी हेडिंग पड़ेगी दीन ए इलाही के मुख्य सिद्धांत, ठीक है। तो दीन ए इलाही के मुख्य सिद्धांत निम्नलिखित हो जाते हैं, जिसमें पहला आपको देखने को मिलेगा, जो भी व्यक्ति दीन ए इलाही की सदस्यता बनना, बनना चाहता था, जो भी व्यक्ति दीन ए इलाही की सदस्यता लेना चाहता था या फिर उसका सदस्य बनना चाहता था, वह परिवार के दिन, सॉरी वह रविवार के दिन, सॉरी सॉरी वह रविवार के दिन, कौन से दिन? रविवार के दिन पगड़ी हाथों में लपेटकर सम्राट के चरणों में अपना सिर रख देता था। सम्राट वह पगड़ी उसी के सिर पर बांध देता था और उसे एक शस्त्र या एक प्रकार की अंगूठी देता था जिस पर अल्लाहू अकबर शब्द अंकित होता था, ठीक है। यहां पर देखा है, मतलब रविवार के दिन कोई भी सदस्य आता था, ठीक है, जिसे यह दीन इलाही धर्म का सदस्य बनना चाहता था, तो वह जाता था और पगड़ी कहां उनके चरणों में रख देता था, और वही पगड़ी अकबर क्या करता था, उसके सर पर लगा देता था और एक अंगूठी देता था और जिस पर लिखा होता था अल्लाहू, सॉरी अल्लाहू अकबर, ठीक है, इस पर अंकित हुआ था। आगे बढ़ते हैं, जो सेकंड पॉइंट हो जाता है वो जाता है अपना। दीन इलाही के सदस्य केवल एक ईश्वर की देवी शक्ति का विश्वास रखते थे। मतलब जो ईश्वर की देवी जो ही होती है उस पर ही विश्वास रखते थे, बाकी किसी पर विश्वास नहीं रखते थे। तीसरा हो जाता है दीन इलाही के सदस्य अल्लाह अकबर कहकर एक दूसरे का अभिवादन करते थे तथा उसके उत्तर में क्या जल्ले अलाहू क्या देते थे, जल्ले अलाहू कहते थे। ठीक है, देखो जब कोई अभिवादन करता था तो वह कहता था अल्लाह अकबर, और उसका जब जवाब दिया करते थे तो कहते थे जल्ले अलाहू। ठीक है, तो इस प्रकार से इसके दो हो जाते हैं, एक तो उत्तर देना और एक अभिवादन करना। जो फोर पॉइंट है वो यह है, प्रत्येक सदस्य को अपना जन्मदिन मनाना होना होता था। जो प्रत्येक सदस्य हुआ करता था उसको अपना जन्मदिन मनाना होता था और उस दिन वह सहधर्मियों को भोज देता था। प्रत्येक वर्ष की बात हो रही, प्रत्येक वर्ष अपना जन्मदिन मनाना होता था और वह जो यहाँ के सहधर्मी वगैरह होते हैं, मतलब जो इस धर्म को मानने वाले होते हैं, उनको क्या सहभोज कह सकते हैं, उन्हें भोजन प्रदान करना होता था उस दिन। आगे बढ़ते हैं, जो पांचवा पॉइंट अपना हो जाता है, पांचवा पॉइंट होता है उन्हें अपने जीवन काल में एक जीवन काल में ही एक भोज देना पड़ता था। सॉरी सॉरी यहाँ पर कुछ अलग दे रखा है हेडिंग में, ठीक है, मैंने वहां पर कुछ और पढ़ दिया। तो क्या प्रत्येक सदस्य को अपना जन्मदिन मानना होता था और उस दिन पर, उस दिन वह सहधर्मियों को भोज देता था। यहां पर फिर जीवन काल में एक बार की बात हो रही है, ठीक है, प्रत्येक साल नहीं, जीवन में सिर्फ एक साल, ठीक है, जीवन में सिर्फ एक बार भोज देना पड़ता था, जो आत्म तौर पर एक व्यक्ति के नाम से उसके मरने के बाद किया जाता था। मतलब वह मर जाएगा तब करते थे, ठीक है, जब वह मर जाता था और उसके बाद जब उसका कह सकते हैं जन्मदिन आता, जन्मदिन आता था, उस वक्त जितने भी वहां के हो जाते हैं, इस धर्म को मानने वाले होते हैं, उनको भोजन करना अनिवार्य था। नेक्स्ट आती है छठी वाली, उन्हें मांस खाना मना था, परंतु मांस खाने वालों से घृणा नहीं करनी होती थी। अपने जन्मदिन के महीने में तो वे मांस को छू नहीं सकते थे। जिस दिन जन्मदिन होता था, कह सकते हैं, ठीक है, उस समय मांस को नहीं छू सकते थे। मतलब जिसको मर, मर जाता है कोई व्यक्ति, ठीक है, सदस्य का, तो अगर जन्मदिन उसका आ रहा है तब तक उसको कोई, कोई भी व्यक्ति जो था मांस को नहीं छुआ करता था, ठीक है। बात करते हैं जो सेवन हेडिंग आती है, उन्हें बूढ़ी स्त्रियों और छोटी आयु की लड़कियों से विवाह करने की आज्ञा नहीं थी। आठवीं हेडिंग है, उन्हें अपनी मृत्यु के पश्चात अपनी इच्छा के अनुसार जलाने या दफनाए जाने का अधिकार प्राप्त था। अगर आप जलना चाहते हो तो जल सकते हो और दफनाना चाह सकते, दफनाना चाहते हो तो बिल्कुल आपको दफनाया जाएगा, ठीक है? ये यहाँ पर अधिकार उन्हें प्राप्त थे। उन्हें जहाँ तक संभव हो अपना चरित्र शुद्ध रखना होता था और नैतिकता के नियमों का पालन करना होता था। बात करते हैं, दसवां पॉइंट आता है, उन्हें सब धर्मों के प्रति सहनशीलता का व्यवहार करना पड़ता था तथा उन्हें आदर की दृष्टि से देखा जाता था। ठीक है भाई, सहनशीलता मतलब सभी धर्मों को, सब धर्मों को प्रति सहनशीलता से देखना और उनका पालन करना, ठीक है, कह सकते हैं उनका आदर करना यहाँ पर रखा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट होती है कि उन्हें अग्नि की, अग्नि को पवित्र मानना होता था, जो अग्नि थी उसे पवित्र मानना होता था और सूर्य की पूजा करनी होती थी, ठीक है, किसकी? अग्नि को पवित्र मानना होता था और सूर्य की पूजा यहाँ पर करनी होती थी दीन इलाही धर्म वालों के लिए, ठीक है। बात करते हैं आगे, बारहवां पॉइंट जो हो जाता है वो अपना हो जाता है, उन्हें सम्राट के सम्मुख, सम्राट के सम्मुख जमी बोस होना पड़ता था, मतलब ज़मीन पर बैठना पड़ता था, अर्थात ज़मीन को चूमकर सम्राट को प्रणाम करना पड़ता था। जो दीन इलाही धर्म हुआ करता था उसमें अकबर को प्रणाम करना होता था, वो भी ज़मीन को चूमकर, ठीक है। बात करते हैं दीन ए इलाही के सदस्यों के चार पद। दीन ए इलाही धर्म के सदस्यों के चार पद कौन कौन से हैं, उनको यहाँ पर हम यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है, ध्यान से देखना। दीन इलाही के सदस्यों के चार पद होते हैं। पहला पद उन व्यक्तियों का था जो सम्राट के लिए अपना धन न्योछावर करने को तैयार थे। जो पहला पद हो जाता है वह हो जाता है अगर कोई व्यक्ति सम्राट के लिए अपना सारा धन न्योछावर करने के लिए तैयार है तो वह कौन सा, उसे पहला पद दिया जाता था। दूसरा पद उन व्यक्तियों को था जो धन, जीवन तथा मान मर्यादा का बलिदान कर देते, किसके लिए? सम्राट के लिए। चौथा पद जो था, चौथा और सबसे बड़ा पद उन विद्वानों को, विद्वानों का होता था जो सम्राट के लिए धन, जीवन, मान, मर्यादा, धर्म सभी कुछ न्योछावर करने के लिए तैयार थे। तो इस प्रकार से आपके तीनों के तीनों पद हो जाते हैं, ठीक है। दीन इलाही धर्म बहुत लोकप्रिय ना हो सका, इस साम्रा-, इस साम्राज्य में केवल 18 अनुयायी थे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि दीन ए इलाही धर्म के कितने अनुयायी रहे हैं, तो आपको याद रखना है कितने, 18 अनुयायी रहे हैं। और सबसे पहले जो अनुयायी हो जाते हैं वो हो जाते हैं बीरबल, ठीक है, क्योंकि बीरबल ने ही सबसे पहले अपनाया था। इसलिए सफलता के निम्नलिखित कारण थे। सॉरी, सफलता कहाँ मिली फिर, तो असफलता मिली है ना, तो असफलता के, इसके असफलता के निम्न कारण हो जाते हैं। पहला कारण हो जाता है कट्टर सुन्नी मुसलमानों, कट्टर ईसाइयों, कट्टर हिंदुओं ने दीन इलाही धर्म की आलोचना की। सेकंड पॉइंट जो अपना हो जाता है वो हो जाता है कि धर्म को लोकप्रिय बनाने के लिए अकबर ने कोई ज़बरदस्ती नहीं की, इसीलिए अनुयायियों की संख्या अधिक ना हो सकी, क्योंकि ज़बरदस्ती नहीं की। अगर आपको मानना है तो बिल्कुल मानो, नहीं मानना है तो मत मानो। तीसरा पॉइंट हो जाता है कि दीन इलाही अकबर की अहंकार भावना का प्रतीक था। किसका? अहंकार भावना का प्रतीक था। अकबर स्वयं को प्रजा का पिता समझता था। बिल्कुल सही है, धरती को चुंबा रहा है अपने सामने, है ना। जनता के लोकप्रिय न होने के कारण अकबर की मृत्यु के साथ दीन इलाही धर्म भी समाप्त हो गया। इतिहासकारों ने भी अकबर की आलोचना की। प्रसिद्ध इतिहासकार स्मिथ का कहना है, कथन है कि दीन इलाही अकबर की मूर्खता का प्रतीक था, पर यह कथन निराधार या दीन इलाही अकबर की धार्मिक सहिष्णुता का परिचायक था, क्योंकि इस धर्म में सभी धर्मों का इच्छाइयों का समावेश था। वैसे धर्म अच्छा था कह सकते हैं, वैसे धर्म अच्छा था, मगर कुछ विद्वान कह रहे हैं कि यह गलत था, और कुछ विद्वान कहते हैं कि यह कैसा था, सभी धर्म के सभी धर्मों की अच्छाइयों का समावेश था, जिसके द्वारा अकबर राजनीतिक एकता का स्थापित करना चाहता था। कैसी? राजनीतिक एकता जो थी स्थापित करना चाहता था, जिसके बल पर। आगे देखते हैं, इसीलिए दीन इलाही के माध्यम से अकबर ने धार्मिक समन्वय और भ्रातत्व की विकसित करने की चेष्टा की थी, है ना। तो यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन होता है 21 बा क्वेश्चन हो जाता है, वो 21 बा हो जाता है यहाँ पर खत्म, ठीक है। तो क्वेश्चन 21 बा हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर हमने दीन इलाही धर्म के बारे में देखा, ठीक है, उसके दोष देखे, उसकी कमियाँ देखी, उसके असफलता के कारण देखे, कितने अन्यायी रहे वो भी हमने देखे 18, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा क्वेश्चन हो जाता है, क्वेश्चन नंबर 21 वो समाप्त होता है, ठीक है। अगर जिस किसी को पीडीएफ चाहिए तो बिल्कुल डाउनलोड कर सकता है हमारे W W W paper hacker dot in से, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। जल्दी आपको नेक्स्ट वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।